हे गाइस, हमेशा की तरह स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल में। ये है outlook सीरीज की तीसरी वीडियो और इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे दो important protocol POP3 and IMAP के बारे में। अगर आपको इन्फॉर्मेशन नहीं है तो मैं आपको बता दूं कि मैंने outlook के ऊपर एक कंप्लीट सीरीज जो है स्टार्ट की है, जिसमें मैंने बेसिक से लेकर एडवांस टूल्स एंड टेक्निक के बारे में बताया है। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं outlook के एडवांस चीज़ों के बारे में अच्छे से हिंदी भाषा में सीखने के लिए तो आप हमारा ये सीरीज जो है वो ज्वाइन कर सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहां से जाके आप इस सीरीज की सारी वीडियोज़ को देख सकते हैं। खैर चलिए देखते हैं कि आज के हमारे इस वीडियो में क्या है। गाइस, पॉप एंड IMAP दोनों प्रोटोकॉल ईमेल सर्वर से ईमेल रिसीव करने के लिए जाना जाता है। सिंपल भाषा में बताऊं तो दोनों प्रोटोकॉल ईमेल को रिसीव करने के लिए प्रयोग होता है। अब बात आता है कौन सा प्रोटोकॉल हम लोगों को यूज करना सही होगा, क्या पॉप यूज करने में ज़्यादा फायदा है या फिर IMAP. ऐसे कई सारे सवाल आपके मन में भी होगा। तो चलिए एक एक करके दोनों के बारे में मैं आपको बताता हूँ। तो वीडियो को स्किप मत करना, वीडियो को पूरा देखना ताकि आपको अच्छे से समझ में आ जाए पॉप और IMAP के बारे में। तो सबसे पहले बात करते हैं POP3 के बारे में। पॉप का फुल फॉर्म है पोस्ट ऑफिस प्रोटोकॉल। अगर आप POP3 configure करते हैं तो क्या क्या होता है चलिए मैं आपको बताता हूँ। नंबर एक, पॉप जो है ईमेल को मेल सर्वर से आपके कंप्यूटर में डाउनलोड करता है और मेल सर्वर से ऑटोमेटिक डिलीट कर देता है। पॉप सिर्फ इनबॉक्स का ईमेल डाउनलोड करता है, बाकी और फोल्डर्स जो होते हैं जैसे कि draft folder, sent folder, deleted folder, इन सब का ईमेल डाउनलोड नहीं करता है। पॉप जो है डिफरेंट डिफरेंट डिवाइस में सिंक्रोनाइज नहीं होता है। एग्जाम्पल के रूप में यहाँ पर आपके पास दो कंप्यूटर है, दोनों में आपने सेम ईमेल अकाउंट कॉन्फ़िगर किया है। तो अगर कोई न्यू ईमेल मेल सर्वर पे आता है और सपोज कंप्यूटर एक ने पहले चेक कर लिया तो ईमेल इस कंप्यूटर में आ जाएगा और दूसरे कंप्यूटर में ईमेल नहीं आएगा, क्योंकि POP3 में ईमेल मेल सर्वर से डिलीट हो जाता है। इसलिए ज़्यादातर लोग outlook कॉन्फ़िगर करते time leave a copy of message on the server पे चेक मार्क लगा के कॉन्फ़िगर करते हैं, तब सारे कंप्यूटर में ईमेल रिसीव होता है। चलिए अब बात करते हैं IMAP के बारे में। IMAP का फुल फॉर्म है internet message access protocol. IMAP भी ईमेल रिसीव करने के लिए प्रयोग होता है। अगर आप IMAP configure करते हैं तो क्या क्या होता है चलिए मैं आपको बताता हूँ। नंबर एक, IMAP जो है ईमेल को कंप्यूटर में डाउनलोड नहीं करता है, ये डायरेक्ट मेल सर्वर से सिंक्रोनाइज होता है। इसलिए आप अपने नए और पुराने ईमेल को मल्टीपल डिवाइस में देख सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे हैं। IMAP email account के सारे फोल्डर्स एंड ईमेल को मल्टीपल डिवाइस में सिंक्रोनाइज करता है, इसलिए यहाँ पर आप देख सकते हैं सारे फोल्डर्स एंड ईमेल सब में सेम दिखा रहा है। अगर आप किसी कंप्यूटर से कुछ भी डिलीट करते हैं, चाहे फोल्डर हो या फिर ईमेल, तो डायरेक्ट सर्वर से सारे डिवाइस में डिलीट हो जाता है, क्योंकि हमारे डिवाइस में कुछ भी स्टोर नहीं होता है, सब कुछ सर्वर पे स्टोर होता है। अगर आप बात करें दोनों प्रोटोकॉल में से कौन सा यूज करना चाहिए तो ये आपके कंडीशन पे डिपेंड करता है। अगर आपको सिंगल डिवाइस में ईमेल रिसीव करना है तो आप POP3 यूज कर सकते हैं। अगर आपको मल्टीपल डिवाइस में, जैसे कि multiple computer, multiple smartphones, tablet आदि में सेम ईमेल रिसीव करना है तो आप IMAP का यूज कर सकते हैं।
लेकिन यूज करने से पहले इसके फ़ायदे और नुकसान जान लीजिए। जैसे कि POP3 फ़ायदे, डाउनलोडेड ईमेल जो होते हैं इसमें बिना इंटरनेट के ऑफलाइन आप देख सकते हैं क्योंकि इसमें ईमेल कंप्यूटर में डाउनलोड होता है। मेल सर्वर का स्टोरेज स्पेस यूज नहीं होता है। नुकसान, आपको टाइम टू टाइम ईमेल का बैकअप लेना पड़ेगा क्योंकि अगर आपका सिस्टम करप्ट होता है तो ईमेल सारे डिलीट हो सकते हैं। आपके सिस्टम में ईमेल से वायरस आ सकते हैं क्योंकि ईमेल आपके सिस्टम में स्टोर होता है। ऐसे ही बात करें IMAP की, तो इसमें आपको टाइम टू टाइम ईमेल का बैकअप लेना नहीं पड़ेगा क्योंकि ऑल ईमेल जो होते हैं इसमें डायरेक्ट मेल सर्वर पे स्टोर होता है, हमारे कंप्यूटर में कुछ भी स्टोर नहीं होता है। कंप्यूटर में ईमेल के लिए स्पेस नहीं बनाना पड़ता है क्योंकि सारे ईमेल मेल सर्वर पे सेव होता है। आप अपने सारे emails and folder multiple device में एक ही बार देख सकते हैं। नुकसान की बात करें तो डिसएडवांटेज में आपका ये है, इसमें बिना इंटरनेट कनेक्शन के आप ईमेल नहीं देख सकते हैं क्योंकि हमारे कंप्यूटर में यहाँ पर कुछ भी स्टोर नहीं होता है, सब जो होता है मेल सर्वर पे स्टोर होता है।
दोस्तों बस फिलहाल वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। मुझे उम्मीद है आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपका कोई सवाल है, सुझाव है तो नीचे comment करना मत भूलिएगा। अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक एंड शेयर नहीं किया है तो लाइक भी कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए। और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को SUBSCRIBE करना मत भूलिएगा, क्योंकि मैं आपके लिए हमेशा ऐसे ही हेल्पफुल वीडियो लेकर आता रहता हूँ। मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।